तुझे देखा तो ये जाना।
Hello friend, welcome back my YouTube channel. Friends, अगर आप लोग भी इस तरह का प्यारा सा love status अपने मोबाइल से क्रिएट करना चाहते हैं दोस्तों, इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखना होगा। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो प्लीज़ रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते हैं, क्योंकि मैं डेली इस तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। और दोस्तों बेल आइकन पर क्लिक करके इसको ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर दें, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत का तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों आप लोगों को बता दूं, इस वीडियो को मैंने kinemaster ऐप में एडिट किया हुआ है। दोस्तों अगर आपके पास kinemaster ऐप नहीं है तो इसको डायरेक्टली आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली आप इसको मेरे teligram चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों teligram चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों सिंपली kinemaster को डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर सिंपली आपको प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना। दोस्तों जैसे ही आप प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे रेशियोज आपके सामने शो हो जाएंगे। आपको सिक्सटीन रेशियो नाइन वाले रेशियो को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपकी गैलरी आपके सामने ओपन हो जाएगी और साइड में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर तीन ऑप्शन आ जाएंगे, ऑडियो, video, editing. आपको एडिटिंग वाले ऑप्शन में चले जाना है और दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर ये 4.5 पर सिलेक्ट है, इसको आपको लेके 2 सेकेंड के आसपास आपको इसको सेट कर देना है। सेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इसको फिल स्क्रीन कर देना है। फिल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, जिसके लिए भी आप status बना रहे हैं उसकी आपको 10 से 12 पिक सेलेक्ट कर लेनी है। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं इस तरह से मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर ली है। इस तरह से, से आपको भी बहुत सारी पिक सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक करना है और वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये पिक अच्छे से सेट नहीं है। दोस्तों इसको अच्छे से सेट करने के लिए आपको सिंपली पिक पर क्लिक करना है। पिक पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ये सीजर के बगल में जो बटन आ रही है आपको यहाँ पर जाना है, इक्वल वाले साइन पर क्लिक करना है। इक्वल वाले साइन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों दोनों उंगलियों से पिक को ऐसे अच्छे से स्क्रीन पर सेट कर लेना है। सेट करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। इसी तरह से दोस्तों आपको अपनी अगली पिक पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सीजर के बगल वाली बटन पर जाना है, इक्वल वाले साइन पर क्लिक करना है और इस तरह से पिक को जूम करके सॉरी दोनों उंगलियों से अच्छे से सेट कर लेना है स्क्रीन पर। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। सेम काम दोस्तों आपको अपनी हर एक पिक पर करना है। तो चलिए दोस्तों इस काम को मैं जल्दी से कर लेता हूं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने सारी पिक अच्छे से सेट कर दी है। आप दोस्तों आपको क्या करना है, आपको वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अब दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ दो पिक के बीच में एक प्लस का आइकन आ रहा है, आपको सिंपली इस प्लस के आइकन पर जाना है। दोस्तों प्लस के आइकन पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ देख सकते हैं ट्रांजेक्शन इफेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, आपको इनको स्लाइड करना है। आपके फोन में यहाँ क्लासिक ट्रांजेक्शन इफेक्ट का ऑप्शन आ रहा होगा, आपको सिंपली यहाँ पर जाना है।
क्रॉस वेड वाला, क्रॉस फेड वाला आपको सिलेक्ट कर लेना है और इसकी टाइमिंग को दोस्तों आपको पॉइंट फाइव सेट कर देना है। पॉइंट फाइव सेट करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको फिर से अगले प्लस के आइकन पर जाना है, फिर से इनको स्क्रॉल करना है और दोस्तों यहाँ पर एक प्रेजेंटेशन का ऑप्शन आ रहा होगा, आपको यहाँ पर प्रेजेंटेशन में स्पिन वाले ऑप्शन पर टिप कर देना है। इसके बाद दोस्तों इसकी भी टाइमिंग को आपको पॉइंट फाइव के आसपास कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। सेम काम दोस्तों आपको अपने अगले प्लस के आइकन पर करना है। अगले प्लस के आइकन पर जाने के बाद इन ऑप्शन को स्क्रॉल करना है और यहाँ फंड ट्रांजेक्शन में चले जाना है। फंड ट्रांजेक्शन में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर हार्ट वाइप सेलेक्ट कर लेना है। हार्ट वाइप सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसकी भी टाइमिंग को आपको पॉइंट फाइव कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली डन पर क्लिक कर देना है। सेम काम दोस्तों आपको जितने भी प्लस के आइकन आ रहे हैं आपको वहां पर क्लिक करना है। क्लासिक ट्रांजेक्शन या फिर फंड ट्रांजेक्शन या फिर दोस्तों ये प्रेजेंटेशन वाला, जो भी आपका मन करे एक अलग अलग यानी चेंज कर करके आपको ट्रांजेक्शन इफेक्ट सेलेक्ट करते जाना है और उसकी टाइमिंग को आपको पॉइंट फाइव कर देना है। तो चलिए दोस्तों इस काम को भी मैं जल्दी से कर लेता हूं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने जितने भी प्लस के आइकन आ रहे हैं सब पर एक एक ट्रांजैक्शन इफेक्ट सेट कर लिया। आप दोस्तों आपको क्या करना है, इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के लिए दोस्तों सिंपली आपको शेयर वाली बटन पर जाना है। शेयर वाली बटन पर जाने के बाद आपको सिंपली एक्सपोर्ट वाली बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों विद इन वन मिनट ये वीडियो एक्सपोर्ट होकर हमारी गैलरी में सेव हो जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं ये लाइनिंग जो चल रही है, ये लाइनिंग जैसे ही कंप्लीट हो जाएगी ये वीडियो एक्सपोर्ट होकर हमारी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ आप लोग देख सकते हैं वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है। सिंपली दोस्तों यहाँ से हमको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों ये नीचे लेयर आ रही है, इसको थोड़ा सा हमको जूम कर लेना। दोस्तों दोनों उंगलियों से इस तरह से हम इसको चलाएंगे, ये थोड़ा जूम हो जाएगा, जिससे status editing में हमको थोड़ा सा आसानी हो जाएगी। अब दोस्तों हमको क्या करना है, अपनी पहली पिक पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और विग्निटी को ऑन कर देना है। विग्निटी को ऑन करने के बाद दोस्तों आपको अपनी अगली पिक पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से थोड़ा सा स्क्रॉल करना और विग्निटी को ऑन कर देना है। इसी तरह से दोस्तों आपको अपनी अगली पिक पर क्लिक करना है और थोड़ा सा स्क्रॉल करना और विग्निटी को ऑन कर देना। इस तरह से दोस्तों आपको अपनी हर एक पिक पर कर लेना है। जितनी भी आपने पिक ली होंगी आपको सेम काम करना है, आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, पिक पर क्लिक करना है और ये साइड में जो ऑप्शंस आ रहे हैं इनको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और विग्निटी को ऑन कर देना। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जिस तरह से मैं कर रहा हूँ बिल्कुल आपको सेम काम करना है। सिंपली दोस्तों पिक पर क्लिक करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और इस विग्निटी वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना। जितनी भी पिक आपने ली होंगी सब में आपको यही काम करना है। दोस्तों जितनी भी आपने टोटल पिक ली होंगी आपको सिंपली पिक पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये साइड में जो ऑप्शंस आ रहे हैं यहाँ पर आपको विग्निटी वाली बटन को ऑन कर देना है। सारी पिक में जब आप कर देंगे इसके बाद आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक करना है और वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। स्टार्टिंग पॉइंट पर आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, इफेक्ट वाले ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर आपको बेसिक इफेक्ट वाले ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गैसियन ब्लर का, आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसको इस तरह से आपको फुल स्क्रीन कर देना है। फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक स्टेप बैक आ जाना है। बैक आने के बाद इसकी सेटिंग मिल रही होगी। अगर आप लोग चाहें तो ब्लर स्ट्रेंथ बढ़ा सकते हैं, अदरवाइज दो भी आपके लिए परफेक्ट रहेगी। इसके बाद दोस्तों जो ब्लर की लेंथ आ रही है आपको इसको पूरे status के बराबर कर देना है। इस तरह से आपको खींच के पूरे status के बराबर बढ़ा देना है। बढ़ाने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक करना है और वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आपको आ जाना है। अब दोस्तों आप लोगों को बता दूं, इस वीडियो में जितना भी एक्सटर्नल मटेरियल यूज करूंगा उसको आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे teligram चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों teligram चैनल का लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ब्लैक स्क्रीन template लेकर आनी है। इसके लिए दोस्तों आपको लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और सिंपली दोस्तों इस ब्लैक स्क्रीन template को आप यहाँ पर लेकर आ जाएंगे। दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह से आएगी। आपको सीजर के बगल वाली बटन पर जाना है और इसको फुल स्क्रीन कर देना है। फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद इन ऑप्शन को स्क्रॉल करना है, सिंपली ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर जाना है, फिर से थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको स्क्रीन वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद दोस्तों एक स्टेप फिर से बैक आना है और दोस्तों अब आपको थोड़ा सा ऊपर साइड जाना है। यहाँ पर आपको एक एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये कॉन्ट्रास्ट का ऑप्शन आ रहा है, इसको आपको लगभग अप्रॉक्स 60 या 70 के आसपास आपको कर देना है। इसके बाद दोस्तों सेचुरेशन का वाला जो ऑप्शन है इसको भी आपको बढ़ा के 50 के आसपास लगभग कर देना है। दोस्तों करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपने जो वीडियो एक्सपोर्ट किया था उस वीडियो को लेकर यहाँ पर आ जाना है। इसके लिए दोस्तों आपको लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और सिंपली दोस्तों यहाँ से आप अपनी गैलरी से उस वीडियो को यहाँ पर लेकर आ जाएंगे। इसको दोस्तों थोड़ा सा आपको छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद दोस्तों इस जो ये देख सकते हैं नीचे छोटा सा स्क्वायर बनकर रेक्टेंगल बनकर आ रहा है, इसमें आपको इसको अच्छे से सेट कर देना है। दोस्तों देख सकते हैं इस तरह से आप इसको इसमें अच्छे से सेट कर देंगे, जिस तरह से यहाँ पर मैं दोस्तों कर रहा हूँ। इसको करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ थ्री डॉट पर जाना है। थ्री डॉट पर जाने के बाद आपको यहाँ send to backward, send backward वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक बॉर्डर पीएनजी लेकर आनी होगी। दोस्तों इसके लिए आपको लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है, मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और सिंपली दोस्तों यहाँ से आप बॉर्डर पीएनजी को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको सीजर के बगल वाली बटन पर जाना है और इसको फुल स्क्रीन कर देना है। फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों इस बॉर्डर पीएनजी को आपको अपने पूरे status के बराबर कर देना है। जितना बड़ा आपका status हो वहां तक इसको आपको खींच के बड़ा कर देना है। दोस्तों इसके बाद आपको सिंपली डन वाली बटन पर क्लिक करना है और वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। अब दोस्तों ये आपका status बनकर तैयार हो चुका है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आपको म्यूजिक लगाने की जरूरत है। दोस्तों अगर आप लोग मेरा वाला म्यूजिक लगाना चाह रहे हैं तो उसको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे teligram चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर दोस्तों अगर आप कोई अपना म्यूजिक लगाना चाह रहे हो दोस्तों इसके लिए आपको सिंपली ऑडियो वाले ऑप्शन पर जाना होगा। ऑडियो वाले ऑप्शन पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी गैलरी आपके सामने पूरी की पूरी ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर जो भी आप सॉन्ग लगाना चाह रहे हो सिंपली दोस्तों आपको सॉन्ग पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों ये सॉन्ग यहाँ पर सेट हो जाएगा। अब दोस्तों ये आपका status बनकर तैयार हो चुका है। इसको एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली शेयर वाली बटन पर जाना है और एक्सपोर्ट वाली बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों विद इन वन मिनट ये वीडियो एक्सपोर्ट होकर हमारी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग बहुत ही आसानी से बहुत ही सिंपल तरीके से एक प्यारा सा status बना सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा comment करके हमको बताइए।
अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के पास शेयर कीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलता हूं कल एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, एक नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।